हेलो स्टूधेंट्स आज बीस्स एकेंड एर का फ़र्स लेक्चर हो रहा है स्वामि केशवनंत सीनिर सेकंडरी की ओनलाईन अन्यासेज में आपका स्वागत है थीक है फर्स चेप्टर है इसका इस्थूल निकायों में अन्योनिक किरियाओं इस्थूल निकायों में अन्योनिक किरियाओं का मतलब क्या समझते हैं थर्मोडायनिक्स में हम सबसे पहले तो यह समझते हैं थर्मोडायनिक्स क्या है उस्मा गतिगी क्या है उस्मा गतिकी का मतलब है Thermo means Temperature ठीक है Dynamic means Motion मतलब की दो वस्तुओं के बीच में जो उर्जा का Veneme होता है Veneme मतलब Motion मतलब उर्जा एक वस्तु से दूसरी वस्तु में जो जाती है और उसके बारे में जो हम डिटेल में अध्यन करते हैं ठीक है तो वो Physics की जिस ब्रांच के अंदर करते हैं वो होती है उसमा गतिकी ठीक है तो हमको सिर्फ जो उर्जा का जो Veneme हो रहा है उसके बारे में अध्यन करना होगा उसमा गतिकी के अंदर ठीक है अब इसकी कुछ बेसिक डेफिनेशन्स हैं जिनके बारे में हम जान लेंगे तो आगे के जितने भी chapters हैं उन सब को पढ़ना easy हो जाएगा ठीक है और ये सब को clear होनी चाहिए सारी के सारी definitions ठीक है otherwise आपके सर के उपर से जाता रहेगा और आपके कुछ समझ नहीं वेटेगा ठीक है तो आप इन definitions के बारे में एक बार हम चर्चा कर लेते हैं जिसमें सबसे पहली definition उसमा उसमा गति की पड़ी है लेकिन ये उसमा क्या होती है उसमा क्या होती है ये एक प्रकार की उर्जा का ही स्वरूप है जिस तरीके से एनर्जी होती है ये एनर्जी का ही एक रूप है ठीक है मतलब उसमा एक उर्जा ही है एक तरीके से जो की उच्च ताप से निम्न ताप की तरफ इस्थानांतरित होती है ठीक है जो ये एनर्जी है जिस वस्तू का ताप मान जदा होगा और जिस वस्तू का ताप मान कम होगा तो इसका नियम है कि ये उच्च ताप से निम्न ताप की तरफ इस्थानांतरित होती है ठीक है बच्चो तो उस्मा की डेफिनिसन आप लोगों को समझागी होगी नेक्ट है ये उच्छ ताप और से निम्न ताप की तरफ ये उर्जा का विनिमे जो हो रहा है लेकिन ये ताप क्या होता है ताप क्या है किसी वस्तु या निकाय का वह बहुतिक गुण है ये जो की उसकी गरमाहट या सीतलता का बोध कराता है ताप कहलाता है ठीक है किसी भी वस्तु को हम टच करते हैं तो वो गरम महसूस होती है ये ठंडी महसूस होती है ठीक है बतलब कोई बस तु घरम या ठंडी हमें लगरी है तो ताप के कारण ही लगरी है ठीक है तो ताप एक बहुतिक गुण हो गया physics के अंदर ठीक है अब जो मैंच पोइंट आता है वो आता है निकाय निकाय क्या होता है है कि निकाए इंगलिस हुलाई सिस्टम बोलते हैं ठीक है निकाए कि वो भूतिक रासी होती है फिजिक्स के अंदर निकाए वो भूतिक रासी ले कि जिसके बारे में धर्व डाइनक्शम थर्मोडायनमिक्स में अध्यान किया जाता है निकाए एक तरीके से एक तरीके से आधाहार हो गया थर्मोडायनमिक्स का जिसमें की जिसका की अध्यान किया जाता है यह दो प्रकार क्या होते हैं सूक्ष्म निकाए और इस थूल निकाए सुक्ष्म निकाए क्या होते हैं जैसे कोई वस्तू है हमारे पास तो उस वस्तू के अंदर छोटे-छोटे इलेक्टरॉन्स प्रोटॉन्स नीट्रॉन्स ठीक है परमाणू होते हैं उसके अंदर ठीक है आप जैसे मालो ये वस्तु है इसके बारे में यदि हमको अध्यान करना है इसके टेमपरेचर के बारे में इसकी उर्जा किस तरीके से दूसरी वस्तु में जा रही है इसमें किस तरीके से उर्जा आ रही है तो वो जो study thermodynamics के अंदर की जाती है वो इस निकाए की की जा ठीक है इसको कि हम बेस लेके हम thermodynamics की जो भी फिनोमिनाज पढ़ते हैं जो भी हम thermodynamics के अंदर जो भी derivations करते हैं जो भी definitions समझते हैं वो सारी इस निकाए के लिए ही applicable होती है ठीक है तो निकाए के अंदर क्या होता है दो प्रिकार के निकाए होते हैं First, Micro, and Second, Macro Micro सूक्ष्म निकाय, Macro स्थूल निकाय सूक्ष्म निकाय का मतलब क्या है? कि इस वस्तू के अंदर जो छोटे-छोटे ये particles हैं यदि हम separately इनके बारे में अध्यन करें पर तेक एक सूक्ष्म निकाय के लिए यदि हम अध्यन करें तो ये सुख्ष्म निकाए यह होते हैं यदि हम इनके बारे में द्यन करे луч PARTICLES के बारे में ये मंद्यन करते है तो वो भष्ष्म निकाए की तरह काम करते हैं और यदि हम इस पूरी वस्तू का जिसके अंदर बहुत सारे शुख्ष्म निकाय है उसका यदि completely पूरी उस वस्तु के बारे में धिन करें तो वो इस थूल निकाय होते हैं इस थूल मिन्स बड़ा ठीके तो यह जो वस्तु है इसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे से बारे बारे पार्टिकल्स है परमानु होएं बहुत सारे तो इनके बारे में capable इनके बारे मं जो इस थूल की जाती है इस थूल मतलब जो कि यह उर्जा का विनीमượng हो रहा है कि इसके अंदर ऊर्जा किस तरीके से एक वस्तू से दूसरी वस्तू में ट्रांसफर हो रही है एक वस्तू से दूसरी वस्तू में इस्तनांतिर्त हो रही है जो ये स्थूल निकाओं के बारे में जो हम अध्यान करेंगे उसकी दो विदियां है एक तो उस्मा गतिक विदी है और एक सांखी किये विदी ह जो की हमारी इस book का भी नाम है उसमा गतिकी एवं सांखी की बहुतिकी ठीक है तो इस थुल निकाव की जो ये study की जो ये method है उसमा गतिक विदी और सांखी के विदी इनी के उपर हमारी पूरी book depend करती है और हमको पहले जो अध्यन करना है थर्मोडायनमिक्स के अंदर वो उस्मा गतिक विदी के बारे में अध्यन करना है सांखी के विदी के बारे में बाद में श्टडी करेंगे ठीक है तो उस्मा गतिक विदी क्या कहती है उस्मा गतिक विदी को समझने से पहले हमको निकाय के कुछ parameters के बारे में हम समझना जरूरी है निकाय जो की स्थुल निकाय है इसके बारे में जो हम study करेंगे जो हम अध्यान करेंगे तो वो कुछ parameters के उपर depend करता है जो भी अध्यन होगा वो इन parameters के डिपेंड करेगा कि उस्वस्तु का आयतन क्या है ताप क्या है, दाब क्या है विद्दुद छेतर क्या है उसके अंदर और चुमिके छेतर क्या है तो ये निकाय के वो parameters हैं जिनके द्वारा हमें इसकी पूरी complete study करनी होगी ठीक है अब ये उस्मा गतिक निकाय क्या होता है उस्मा गतिक निकाय वो निकाय होते हैं जिनकी अवस्था ताप, दाब, आयतन, एवोम, आंत्रिक उर्जा द्वारा व्यक्त की जा सके वो उस्मा गतिक निकाय क्या होते हैं अब हमको उस्मा गतिक विदी से इस्थूल निकायों के बारे में अध्यन करना है तो अब हम उस्मा गतिक निकाय के बारे में भी बात कर लेते हैं उस्मा गतिक निकाय क्या होगा जिसकी अवस्था को ताप दाब आयतर नेवं आंतरी कूर्जा द्वरा व्यक्त किया जा सके वो उसमा गतिक निकाय कहलाते हैं अब यह उसमा गतिक निकाय कितने प्रकार के हो सकते हैं उसमा गतिक निकाय तीन प्रकार के हो सकते हैं खुला निकाए, बंद निकाए और विल्गित निकाए open, close, isolated खुला निकाए का मतलब क्या है खुले निकाए का मतलब ये है जैसे ये एक निकाए है खुले निकाए से मीनिंग ये हो गया कि इसके द्वारा खुले निकाए में से इसके अंदर कोई द्रव्य भी add किया जा सकता है और कोई उर्जा भी इसके अंदर इस्तानांतरित की जा सकती है तो इस पिरकार के निकाए को हम खुला निकाए कहते हैं ठीक है इसके अंदर द्रव्य मतलब मास मतलब द्रव्यमान मतलब कोई पार्टिकल हम इसके अंदर एड़ कर सकते हैं और हम इसके अंदर ऊर्जा भी दे सकते हैं इसके अंदर जैसे कि कोई पर्टिकुलर को निकाय है इस टाइप का उसके अंदर हम ऊर्जा एड़ कर सकते हैं एनर्जी भी हम इसको दे सकते हैं, उर्जा किसी भी तरीके से दी जा सकती है, चाहे हम उसको गरम करके दें, चाहे हम कैसे भी दें, उसको प्रेस करके दें, चाहे कैसे भी करके उसको अंदर हम एनर्जी दें, लेकिन उसके अंदर हम एनर्जी दे सकते हैं, साथ ही वो इतना वो ओपन होता है उसके अंदर हम मास भी दे सकते हैं तो ये खुला निकाय होता है ठीक है बंद निकाय क्या होता है बंद निकाय के अंदर हम उसके अंदर एनर्जी तो दे सकते हैं लेकिन उसमें हम कोई मास या कोई पार्टिकल उसके अंदर हम एड नहीं कर सकते हैं सिर्फ ह एक निकाए एक बंद निकाए दूसरे बंद निकाए के साथ में एनर्जी का ट्रांसपर तो कर सकता है ठीक है लेकिन लेकिन ये उसके जो जो उसके अंदर जो मैटर है जो उसके अंदर द्रव्य है उस द्रव्य को एक दूसरे को इस्तानांतरित नहीं कर सकते हैं वो बंद न निकाय कौन से होते हैं विल्गित निकाय वो निकाय होते हैं जो कि एक निकाय दूसरे निकाय से ना तो वो द्रव्य का इस्थानांतरन कर सकता है ना ही वो उर्जा का इस्थानांतरन कर सकता है ठीक है तो इस पिरकार के जो निकाय होते हैं वो विल्गित निकाय होते हैं अब आती है बात निकाय की अवस्थाएं निकाय की अवस्थाएं कोंसी होती हैं निकाय की अवस्थाओं में तीन पिरकार की अवस्थाएं हो सकती हैं इसकी स्थूल अवस्थाएं सूक्षम अवस्थाएं और अभीगम में अव मवस्ताय कहलाती है और सुक्च मवस्ताय होती है जिनको उर्जा इस तरों के रूप में व्यक्त करते हैं उनको उर्जा इस तरों के रूप में व्यक्त करते हैं अब इस तुल निकाएं तो कौन से होते हैं जिन के अंदर पूरी की पूरी एक पूरे एक बड़े पार्ट का धिन किया जाता है तो ये ताप दावाय तो नंसे नदद चना से व्यक्त होते हैं सूप्च मभस्ता वह होती हैं जिनके अंदर सर्टों का पालन करती हैं तो इस तरीके से हमने कुछ एक बेसिक डेफिनेशन्स हैं जिनको आप अच्छे से लर्न कर लेड़ा ये आगे आपको पूरे चैप्टर को समझने में बहुत मदद करेंगी ठीक है और नेक्स टॉपिक पर चलते हैं अब तो बच्चों हमारा नेक्स टॉपिक है कि निकायों में अन्योन क्रियाएं कौन-कौन सी होती है अन्योन क्रियाओं का मतलब क्या है निकायों में अन्योन क्रियाओं का मतलब क्या है निकायों में अन्योन क्रियाओं का मतलब क्या है निकायों में अन्योन क्रियाओं का मतलब क हैं जिसमें की पहला निकाय है दूसरा निकाय है एडेसम ठीक है निकाय आप समझके के बार-वारर निकाय की बार निदेना होता है एक निकाय लेना होता है जिस के बार जिससे ओर एक का Classpected Sotak to उसकी उसीत ले रहा है यह ли चोड़ रहा है उसके बारे मैं अध्यन ही उसमा गति की है ठीक है तो हमको निकाय तो लेना ही होगा तब ही तो कोई चीज समझाएगी हमें तो निकाय ए और एडेस हमने दो निकाय ले लिए अब इसके अंदर इन दोनों को मिला के एक सईयुक्त निकाय बना है एश्टार ठीक है अब यह निकाय ए और निकाय अडेस है यह तो ओपन निकाय है खले निकाय है जो की दरव्य और उजाखा एक दूसरे में इस्थानांतरन कर सकते हैं लेकिन जो यह सईयुक्त निकाय बना है इसमें A भी है और इसमें A डेस भी है और जो इन दोनों का निकाएगा मतलब यह है कि ना तो इस पे कोई उड़जा एड़ की जा सकती है ना ही इसके उपर कोई द्रव एड़ किया जा सकता है तो जो ए और ए इस्टा एड़ेस इन दोनों से मिला हुआ जो कमबिनेशन है वो इस्थिर रहता है भले ही ए कम हो जाएगा एड़ेस जादा हो जाएगा ठीक है मला उड़ जाए यह एक दूसरे को ले दे सकते हैं लेकिन यह इस सिस्टम से भार नहीं जा सकती इसकी एनरजी तो यह हो गया एड़ेस ठीक है इसको सभी निकाए माना है तो माना कि एस्टार के अंदर जो टोटल एनरजी है पांच इकाई है और विल्गित निकाई है विल्गित निकाई है मतलब कि इसकी एनरजी कहीं बहर जादा सकती नहीं इसके अंदर को एड़ कर सकता है तो यह पांच ही रहेगी continuous कम जादा इसकी हो सकती है एक ही यदि एनरजी 1 हो गई तो यह ड़ेस की 4 हो जाएगी क्योंकि दोनों का टोटल तो यह एक विल्गित निकाय है A star जिसके अंदर उर्जा नियत रही तो इस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं कि निकायों के अंदर यह एक example है ठीके तो इस case में क्या होगा माना यह EI क्या है A की प्रारंबिक उर्जा है इनको combine करने से पहले की उर्जा है EI A की जो A निकाय है उसक और EI डैस क्या है A डैस निकाय की प्रारंबिक उर्जा है लेकिन जब इनको हमने combine कर दिया एक संयुक्त निकाय A star बना दिया तब उस case में क्या हो रहा है कि जो A की जो उर्जा है वो तो EI से EF हो गई और EI डैस की हो गई EF डैस क्योंकि उनके बीच में कोई ने कोई उर तो झाल और EI कैं हमने कोई और EF हो गई है तो उसके अंदर change क्या हुआ EF-EI EI को इधर चले गए लेकर EF-EI हो गया अब EF-EI- हो गया EF-EI- हो गया इस इकल टू जीरो अब जो EF-EI है वो एक्ष्वल में क्या है निकाए A के अंदर उर्जा का बदलाओ जो उर्जा इसके अंदर परिवर्थित हुई है वो हो गया कोगी F for final, I for initial initial मिन्स सुरुवाती उर्जा इसकी EI थी और final EF मिन्स इसकी final उर्जा जो की इनको सहीख्ट करने के बाद है वो EF है ठीक है तो जो इसको निरूपित करते हैं डेल E से और इसको करते हैं डेल E डेस से is equal to 0 अब डेल E क्या हो गई निकाए A की उसत उर्जा में परिवर्थन निकाए A की उसत उर्जा में परिवर्थन है वो डेल Eस से दिखाएंगे और निकाए A waffle की उसत उर्जा में परिवर्थन डेल E Championship हो छीक है अब जो इस टाइप से जो उर्जा का लेंड देन होता है जैसे कि A और A-S के बीच में जो उर्जा का इस्थानांतरन हो रहा है एक दूसरे में तो इनको बोलते हैं अन्योनिक क्रियाएं यह होती है अन्योनिक प्रोसेस जो कि एक दूसरे के अंदर इंटरेक्शन पैदा करती हैं इंटरेक्शन के कारण जो यह प्रोसेस फोलो होती है इसको बोलते हैं अन्योनिक क्रियाएं अब यह दो प्रिकार की होती है उसमें अन्योनिक क्रियाएं और दोसमें अन्योनिक क्रियाएं क्या होती है निकाय के इन उसमी अन्योनिक क्रियाओं के अंदर क्या होता है कि इसके उर्जा इस तरों में कोई परिवर्तन नहीं होता है मतलब जो ये निकाय है A और A डेस यदि उसमी अन्योनिक क्रियाओं इनके बीच में होंगी तो इस केस में क्या होगा इसके उर्जा इस तरों में कोई परिवर्तन नहीं होता है ठीक है अब equation first से हम देखें तो A वे A डेस की उर्जा में परिवर्तन को यदि Q वे Q डेस से सो करें Q क्या है उसमा के लिए आया है क्यों कि हम यह बात कर रहे है उसमा लिजा रही है कर रहे है हम Q और Q से तो इसके अंदर जो energy है यह इस energy को हम mobility Q और Q से सो करेंगे तो Q और Q से सो करेंगे यहाँ उसमा की बात चल रही है तो उसमा के रूप मे Q और Q डेस लेते है तो Q is equal to minus का Q dash हो जाएगा ठीक है अब जो ये Q होता है वो तो क्या होता है अबसोसित उर्जा को सो करता है Q को हम use करते हैं अबसोसित उर्जा दिखाने के लिए और minus का Q dash होता है उसको दिखाते हैं हम उत्सरजित उर्जा को दिखाने के लिए तो इसका मतलब क्या हुआ अवसोसित उर्जा बराबर उत्सरजित उर्जा मतलब एक निकाए A जिसके दौरे जितनी उर्जा वसोसित की जा रही है क्योंकि Q हमने A के A निकाई के लिए लिया है और Q डैस हमने लिया है A डैस निकाई के लिए तो निकाय द्वारा अवसोसित उस्मा निकाय एडेस द्वारा उत्सरजित उस्मा के बरावर होगा ठीक है तो इस तरीके से जो एन्योनिक करिया होती है ये इस समीकरण को लेके आती है हमारे पास एक निकाय दोरा अवसोशित उस्मा दूसरे निकाय दोरा उत्सरजित उस्मा के बराबर होती है कब होती है जबकि वो दोनों मिलाके एक विलगित निकाय बना रहे हो समझगे इसी एक्जामपल को के बेस पे ही हमने ये डेफिनिसंस बताई हैं आपको नेक्स्ट है रुद्धोस मन्यों निकरिया क्या होती है इसके अंदर जो ये निकाय है वो उस्मरोधी है मतलब उनमें उस्मा का एक दूसरे में विने नहीं हो पाता अपने आप लेकिन उसके कुछ बाई प्राचलों में परिवर्तन के बाद हम उसके अंदर उस्मा का विने में इस्थापित कर सकते हैं ये रुद्धोस मन्यों निकरिया होती है जो निकाय जिनके अंदर की एनरजी एंटर नहीं हो सकती उस्मा उनके अंदर नहीं जा सकते उनके आंदर जो वाउल होती है उनके चारो तरफ जैसे मैंने बताया था आपको इसके अंदर चोटे चोटे यह वाउल है यह वाल क्या है उस्मा रोधी है लेकिन उस्मा रोधी होने के बाद भी यदि इसके भाईय प्राचल कौन से प्रेसर, टेंप्रेचर, वोल्यूम, ठीक है, इलेक्ट्रिक फिल्ड, मेगनेटिक फिल्ड, तो ये जो है, इनको यदि हम चेंज करके और इसके अंदर उसमा का संचरन कर सकें, तो इस पिरकार की किरियाओं को क्य प्रेसर को लेंगे तो देखो, ये जैसे हमारे पास में, एक विल्गित निकाए है, ठीक है, अब इसके अंदर छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, ये एक विल्गित निकाए की तरे कारे करेगा, ये वाला पार्ट, ठीक है, अब यदि इसका यहां से प्रेसर यदि हम बढ़ा दिया जाए यह प्रेसर इसका कम कर दिया जाए या तो हमको नीचे से इसको एनर्जी देदे हम हीट से ठीके नीचे से एनर्जी देदेंगे तो क्या होगा इसका प्रेसर बढ़ेगा इसका pressure बढ़ेगा तो यह piston यहां से shift होके इधर चला जाएगा ठीक है तो इस तरीके से क्या हुआ इसके अंदर इसके भाई यह प्राचल जो की heat से हम यहां पर generate कर रहे हैं temperature हो गया भाई यह प्राचल हमको पता pressure है temperature है volume है तो इसके अंदर इसका temperature हम change कर देंगे तो इस case में क्या होगा इसका यह piston यहां से इधर shift हो जाएगा और जब इधर से इधर shift हो रहा है तो विस्थापन हो रहा है तो कारिय होगा तो इस पिरकार जो इसकी जो यह equation थी energy में जो change हुआ है उसको हम कारिय के द्वारा निरूपित करेंगे w plus w dash is equal to w is equal to minus का w dash तो इस case में एक निकाय द्वारा किया गया कारिय दूसरे निकाय पर कारिय के तुल्ले होता है ठीक है तो बच्चो इस तरीके से हमने आज इसकी कुछ basic चीजे पढ़ी है thermodynamics की जिसके अंदर निकायं के इन्नों निक्रिया यह important है और बाकी का बाकी की और भी definitions है जिनके बारे में अभी हमें अध्यन करना है जिनकी initial definitions हमें पता होना जरूरी है तो बाकी अगले lecture में करेंगे ठीक है बच्चो तो आप continuously साथ के साथ अपने एंडर से भी books की help लेते हुए अध्यन करते जाएए जिससे की हम इसको timely complete कर सके ठीक है उच्चो